देखिए भारतिय जन्ता पार्टी अपने समीधान के अमसार सदस्ता अभियान चलाती है और उसके तेट लक्षे भी निर्दारिद करती है। भारतिय जन्ता पार्टी के एक करोड सदस्य बनाने का लक्षे है। आज उस अभियान की शुरुवात यहां जैपूर से हो रही है। और हमारे प्रदेश के परभारी राधा वह उंदास अगरबाल जी भी उसमें आये वे हैं। संथन को मजबूत करने का एक बड़ा कदम है। लोक्षभा में एक टार्गेट था ना क्या फिर एक बार फिर एक बार मोधी सरकार पूरा वाग नहीं वा हुआ हुआ ना वह आप चर्चा होगी और हम इस चुनाओं में निशित रूप से भारती जिन्ता पार्टी बहुत अस्ता प्रदिशन तो नहीं है। कि आप कानून मंत्री है कि एक साथ पूछ रहे हैं एक तो दो दिनों से एक लेटरल एंट्री वाड़ा मामला चल रहा है जिसको आप पूछना चाहरे है। कि दूसरा आप सुप्रीम कोट का एक निर्णय हैं एसी कास्ट को लेकर के सब कैटेग्राइजेशन का दोई भी से पूछना चाहरे हो ना आप या और भी कुछ पूछना तो पहले तो मैं लेटरल एंट्री को थोड़ा आपको बता दूं कि ये नेरुजी के काल खंड से इसको इंद्रा जी ने भी जारी रखा, राजीव गांधी जी ने भी जारी रखा और मनओं छिंग जी ने भी जारी रखा अब लेटरल एंट्री को लेकर के जो ये राहूल गांधी जी जो नेता परतिफक्स भी हैं लोकसभा में वो बे बुनियाद आरोप हम पर लगा रहे हैं तो मैं उनसे पूछना चाता हूं कि क्या डॉक्टर मनमन सिंग जी जिनको आपने सीधाई वित सचीव बनाया लेटरल एंट्री नहीं था यह जिसको चाहे उसको बना लेती ते तो मोदी जी के आने के बाद मोदी जीन का अब ये सिस्टम ठीक नहीं है अगर विशे विशे सिग्यत चाहिए सिस्टम में तो इसका एक सिस्टम होना चाहिए और UPSC एक संस्ता है उसको ये काम देना चाहिए तो इसका प्रजेंटेशन हुआ नीती आयोग में 2017 में तब से ल कि आँच नहीं है जो UPSC का आईएस IPS यादर सर्विशेज का रिसर्वेशन जैसा है वैसा है इसमें भी ओपन फॉर ऑल है और यह कॉंट्रेक्ट की पोस्ट हैं और इसमें अन्नैसेसरी के राहूल गांदी जी जैसे अगनी वीर पे जूटा आरोप लगाया जैसे नीट पे अनुस्ता हूल गांदी जी को और हमारे राजस्तान में तो विशेश रूप से कावत है कि काठ की अंडी एक ही भार चड़ती बार बार दी चड़ती है एक विशे दूसरा विशे है आपका माननिय सुप्रिम कोट ने एक फैसल लग गिया एक विशे चला वह भी उनिके समय से चला है कोई अभी चला इसा नहीं पंजाब से चला जब कॉंग्रिस का साथ संता तब वहां से कि जो मजबी सिक हैं और बालमी की समाज है अनुसुच जाती वर्ग में उनको 50 परसेंट का रिजर्वेशन देना था है ऐसा एक कानून बनाए वह कानून चैलेंज हुआ उस समय सुप्रिम कोट ने कहा नहीं आर्टिकल 341 में आप सब केटेगराजिशन नहीं कर सकते हैं मामला फिर आंद्रा में गया आंद्रा से करना ठका यह सब अपोजिशन से रूल से स्टेट से होता होता ही आया है आकर के सुप्रिम कोट में ही गया तो सुप्रिम कोट में अब कहा है कि भारत के समयधान के अनुसूद 341 में जिसमें अनुसूद जातियों का वरणन लिखावाय समावेस लिखावाय जातियों के नाम लिखे वे हैं उसमें राज्य चाहें तो सब केटेकराइज़ेसं कर सकते हैं राज्यताएं तो ये राज्यों को दिखार दिया थैए पहली बात दूसरा उसमें कंडिशन लगाई कि राज्य ऐसा करने से पहले प्वांटी फाइबल डेटा इखटा करेंगे नमबर एक कंडिशन है नमबर दो संदे किसी भी और जाती को अगर आप सब करके रिजर्विशन देना चाहते हैं तो उस जाती को आप हंडेड परसेंट रिजर्विशन ऐसी का नहीं दे सकते यह कंडिशन है यह तो है निर्णे गड़ा कर दिया क्रीमी ले क्रीमी लेर सुप्रीम कोट में एक ऑब्जर्वेशन था सुप्रीम कोट के फैसलों को पड़ने से यह ज्यात होता है कि ऑब्जर्वेशन पार्ट अलग होता है जिसको हम टिपनी कहते हैं और निर्णे पार्ट अलग होता है जिसमें डारेक्शन ह होता है है तो क्रीमी एरी क्रीम क्रीमी लेर का जो मामला है डेक जे आप्जर्वेशन आप दासुप्रीम कोट ओडिसेजन और सब केटराइजेशन आप शुडूल कास इजेप आप डिसेजन और उसमें राज्यों को अधिकार दिया है कोई कन फ्यूजन नहीं रहना चीह सब्सक्राइब करता हूं कि विफख्ष के भरम में वो नहीं आए थैंक यू